नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। आज एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पर चर्चा करेंगे। चर्चा करेंगे इस बात पर कि ईडी ने ये दावा किया है कि लालू परिवार के ठिकानों से 600 करोड़ संपत्ति के सबूत मिले हैं। और आप जानते हैं कि एक दिन पहले 10 मार्च को लालू यादव के परिवार, रिश्तेदार, करीबी रिश्तेदार, इनकी कई बेटियाँ, इनके समधी, इनके बेटे तेजस्वी यादव और कुछ और करीबियों के यहाँ जो 24 ठिकानों पर छापेमारी की गई थी, उस समय ईडी ने यह कहा था कि 50 लाख से ज़्यादा की नकदी मिली है, लेकिन आज जो ईडी के अधिकारियों ने जानकारी दी उसके अनुसार एक करोड़ से अधिक का कैश मिला है, जिसका कोई हिसाब किताब ये नहीं दे पाए हैं। इसके अलावा 1900 अमेरिकी डॉलर और स्वर्ण आभूषण और सोना भी मिला है, करीब ढाई किलो। लेकिन सबसे अहम बात जो ईडी ने कही है कि इन छापों में लालू यादव की 600 करोड़ की संपत्ति का पता लगा है और ये संपत्ति आपराधिक संज्ञेय आपराधिक गतिविधि में संलिप्त होकर के अर्जित की गई है। कितनी मुश्किलें लालू की बढ़ने वाली है, लालू के परिवार की बढ़नी है। अभी तक तो चारा घोटाले के पाँच मामलों में लालू यादव को ही सजा हुई है। अब क्या लालू यादव के भ्रष्ट कारनामों के चलते उनके परिवार को भी ये सब भुगतना पड़ेगा, यानी जेल की हवा खानी पड़ेगी? चलिए जुड़ते हैं सीधे विजय सरदाना साहब से, जाने माने आर्थिक, राजनीतिक और कानूनी मामलों के माहीन जानकार विजय सारस्वत जी, बहुत स्वागत है आपका। नमस्कार
सर। नमस्कार।
विजय जी। जो नए खुलासे हो रहे हैं, कई बार लगता है कि वैसे तो हमारे देश में भ्रष्ट नेताओं की कोई कमी नहीं है, अतीत में भी बहुत सारे नेताओं के काले कारनामे खुलते रहे हैं, लेकिन कई बार लगता है कि लालू यादव तो सबसे भ्रष्ट नेताओं में से एक क्योंकि चारा घोटाले में ऑलरेडी उनके खिलाफ अदालतों में मामले चल रहे थे। जब वो रेल मंत्री थे तब भी वो मामले चल रहे थे। इसके बावजूद रेल मंत्री रहते हुए आपने फिर एक बड़ा घोटाला कर दिया कि हमारे परिवार के लोगों के नाम जमीन लिखिए और नौकरी ले लीजिए। और अब जो ईडी का खुलासा है ये तो बेहद चौंकाने वाला है।
ओंकार जी, सबसे पहले आपको और सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम।
जी प्रणाम।
सर, एक इंसान, हम अपने समाज में अगर हम देखें तो एक चर्चा हमेशा आम होती है कि जब लोग राजनीति ज्वाइन कर लेते हैं, उससे पहले तो उनकी आर्थिक स्थिति बिल्कुल आम आदमी या मध्यम वर्ग के आसपास होती है। लेकिन जब लोग राजनीति में आ जाते हैं और खासकर जब पावर पे के आसपास होते हैं या पावर वाली कुर्सियों पे बैठे होते हैं, तो अचानक इन लोगों के पास पैसा कहाँ से आ जाता है, इनकी सोर्स ऑफ इनकम क्या होती है, ये समाज में वर्चुअली हर घर में ये चर्चा होती है। क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि इन्होंने कोई स्टार्टअप बनाया हो और उसमें खूब सारा वैल्यूएशन आ गया हो, इन्वेस्टर्स ने पैसा लगा दिया हो। ऐसा भी नहीं है कि इन्होंने कोई ऐसा इनोवेशन किया हो जिसको उन्होंने बेचा और उससे इनको रॉयल्टी मिली हो। ऐसा भी नहीं है कि इन्होंने कोई ऐसे ग्रंथ लिखे हो या कुछ ऐसा इंटेलेक्चुअल वर्क किया हो जिसकी रॉयल्टी या जिसकी लाइसेंस फी इनको मिलती हो। तो आफ्टर ऑल ये पैसा आता कहाँ से है, ये हिंदुस्तान के हर नागरिक का सवाल हमेशा रहता है। क्योंकि किसी ने फैक्ट्री नहीं लगाई, किसी ने कोई इंटेलेक्चुअल वर्क नहीं किया, लेकिन जिस तरह की लाइफस्टाइल बदलती है और सत्ता में रहने के बाद भी वो लाइफस्टाइल चलती रहती है और उसमें अपग्रेडेशन ही होता रहता है, तो हिंदुस्तान का आम आदमी तो ये हमेशा सवाल ही करता है कि सर ये पैसा आया कहाँ से, और उसका जवाब आज तक हिंदुस्तान में किसी राजनीतिक दल ने नहीं दिया। कभी भी इस मुद्दे पे खुल के ना तो टीवी पे चर्चा हुई, ना समाज में चर्चा हुई, ना राजनीतिक दलों ने इस पे चर्चा करी कि इसको कैसे रोका जाए या इसका कैसे एक्सपोजर किया जाए। तो ये एक जिसे कहते हैं कि विजिबल फैक्ट था और ये मिस्ट्री हमेशा बनी रही, जानते सब थे लेकिन बोलता कोई नहीं था। अब स्थिति ये है कि इस समय जो प्रधानमंत्री जी ने थोड़े दिन पहले एक सीवीसी की कॉन्फ्रेंस में ये कहा था कि देखिए, जब तक समाज में भ्रष्टाचार रहेगा देश तरक्की नहीं कर पाएगा, देश का जो पोटेंशियल है वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, जो लोग डिजर्व करते हैं उनको मौका नहीं मिलेगा और जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं उनके लिए वो एनवायरनमेंट कभी बन नहीं पाएगा जो ईमानदारी से मेहनत से आगे जाना चाहते हैं।
और सबके पीछे एक सबसे बड़ा कारण था करप्शन। क्योंकि जब आप करप्शन की बात करते हैं तो आप सारे तार्किक आर्ग्यूमेंट, सारे जस्टिफिकेशन, सारे क्वालिफिकेशन आप साइड में रख देते हैं। फिर एक ही बात होती है कि आपको अगर मैं फेवर करता हूं तो मेरे को बदले में क्या मिलेगा। तो जितने कानून, जितने सिस्टम बने वो सब किनारे हो जाते हैं और सिर्फ एक ट्रांजैक्शन पे आके बात रुक जाती है।
जी।
चाहे वो चारा घोटाला रहा हो और जिसकी चर्चा आपने करी कि लैंड फॉर जॉब जो स्कैम हुआ रेलवे में, कि भाई गरीब आदमी था, क्वालिफाइड था, नहीं था, जैसा भी था, अच्छा आप पैसा नहीं दे सकते कोई बात नहीं, जमीन है जमीन दे दो। क्योंकि कहीं ना कहीं शायद पॉलिटिकल पार्टीज में और खासकर लालू जी को ये बात समझ में आ गई होगी कि भाई कैश भी लेके मैं क्या करूंगा, बैंक में रख नहीं सकता और उसका कोई फायदा नहीं है, रुपी वैसे ही इन्फ्लेशन से डिवैल्यू होता है, तो क्यों ना हम एक नया बिजनेस मॉडल क्रिएट करें कि आपको जो भी फेवर चाहिए हम देंगे, लेकिन बदले में हम पैसा नहीं लेंगे, लैंड लेंगे, क्योंकि जमीन के दाम तो बढ़ते ही हैं, चोरी नहीं होगा, उस पर कोई रेट नहीं डालेगा, कोई उसको उठा के नहीं ले जाएगा। तो उन्होंने बहुत सारे उसके फायदे देखे और जो पहले you know cash for work का प्रोग्राम था उसको उन्होंने लैंड फॉर वर्क का काम बना दिया, तो उसमें इनोवेशन जरूर किया। अब स्थिति यह है कि जैसा आपने कहा सर कि 600 करोड़ की संपत्ति का पता लगा है, तो मुझे लगता है सर अब तो सवाल और आसान हो गया है। जहां जहां पे भी ये लोग रह रहे हैं, जहां जहां पे भी इनकी संपत्तियां हैं, इनकी और इनके रिश्तेदारों की, उन सबको नोटिस इशू करके ईडी को और सीबीआई को ये पूछना चाहिए, बस आप सोर्स ऑफ इनकम बता दीजिए, कब कहां कैसे खरीदी, किसने किसको कितना पेमेंट किया, आप ये हिसाब किताब ले आइए, अपनी संपत्ति ले जाइए। और अगर आप ये हिसाब किताब एज पर कानून नहीं बता पाते तो फिर ये सारी संपत्ति कुर्क हो सकती है या सरकार इसको अटैच करके बाकी जो कार्रवाई है प्रोसीजर के हिसाब से करना है वो कर सकती है। तो अब स्थिति बहुत साफ है, क्लियर है, और अब ये देखना है कि आगे क्या होता है।
इसके कानूनी पहलू क्या हैं विजय जी? कानूनी पहलू मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि 600 करोड़ की अवैध तरीके से कमाई गई संपत्ति की शिनाख्त अगर कर ली है ईडी ने, तो यहां से आगे अब किस तरीके की कार्रवाई चलेगी?
सर, जैसा मैंने आपसे कहा कि इस समय जैसे ईडी करेगी कि ईडी जो भी डॉक्यूमेंट या जो भी प्रॉपर्टीज के डेटा उन्होंने कंसर्न रजिस्ट्री से, स्टेट गवर्नमेंट से या कंप्यूटर से, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी किसी ना किसी के नाम पे तो रजिस्टर होगी, वो सारे कागजात निकाल के जो ओनर है उसको बुलाया जाएगा, क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारी प्रॉपर्टीज हिंदुस्तान में बेनामी होती थी या किसी और के नाम पे होती थी कि साहब आपने बंगला खरीदा, अपने ड्राइवर के नाम पे रजिस्ट्री करा दी। तो अभी मुझे लगता है कि जो कार्रवाई चलेगी, पहले जो एविडेंस इकट्ठे किए हैं या जो प्रॉपर्टीज की डिटेल या लैंड डिटेल्स जो सीबीआई ने और ईडी ने इकट्ठे किए हैं, उनकी रजिस्ट्री से डिटेल निकलवाई जाएगी कि उनके मालिकाना हक किसका है। उनको बुलाया जाएगा कि भैया ये प्रॉपर्टी आपकी है, आपने इस तारीख को रजिस्टर कराई, इसका पेमेंट आपने कहाँ से दिया, किससे खरीदी, कब खरीदी। क्योंकि यहाँ पे दो इंटरेस्टिंग चीज है सर। कंप्लेंट करी है जिन्हों जिनसे जबरदस्ती जमीन ली गई, तो जिसने भी रजिस्ट्री कराई तो किसी से तो खरीदी होगी, ऐसा तो है नहीं कि सर जमीन पड़ी थी और कोई मालिक नहीं था, मैं गया अचानक मेरे को लगा कि ये जमीन अच्छी है, मैंने जाके अपने नाम पे रजिस्ट्री करा ली, ऐसा तो हुआ नहीं होगा। वो जमीन पहले किसी और के नाम पे होगी। तो ईडी और सीबीआई दोनों को बुलाएंगे कि भाई क्या ये जमीन आपकी थी? वो कहेंगे हाँ जी थी। क्या आपने इनको बेची? बिल्कुल बेची। किस लिए बेची? या तो जस्टिफिकेशन देंगे कि साहब बेटी की शादी थी, ट्रैक्टर खरीदना था, कोई और काम था, घर में बीमारी थी, इसलिए मुझे पैसे चाहिए थे, मैंने जमीन बेची इन साहब को। कितने में बेची? तो चाहे वो पांच लाख बोले, दस लाख बोले, पचास लाख बोले, पांच करोड़ बोले, तो उस वहां से फिर आपका मनी एंगल शुरू हो जाता है, जहां ईडी की दखलंदाजी शुरू हो जाती है। जैसे ही आप पैसे की बात करेंगे कि कितने में खरीदी और कितने में बेची, ईडी का रोल शुरू हो जाता है। ईडी फिर तफ्तीश ये करेगी कि ये जमीन के पैसे, ठीक है आपने जमीन खरीदी है और आप कह रहे हैं कि मैंने पचास लाख में जमीन खरीदी, तो आप ये बताइए पचास लाख का पेमेंट कैसे किया, किसने किया, आपने क्या पचास लाख का लोन लिया तो लोन डिटेल दिखा दीजिए, आपने किसी से उधार लिया तो उस आदमी को बुला लाइए, या आपको किसी और ने दिए पैसे कि आप मेरे पैसे ले जाइए और जमीन खरीद लीजिए अपने नाम पे, बाद में पांच साल बाद मेरे नाम पे कर देना या जब मैं कहूंगा मेरे कर देना, इस तरह की अंडरस्टैंडिंग होगी। तो अब तो काम ईडी और सीबीआई के लिए आसान इसलिए हो जाएगा क्योंकि अब उस लैंड के आसपास मनी ट्रेल भी होगी और लोगों की शक्लें भी होंगी। उस उन डॉट्स को कनेक्ट करते हुए अब सीबीआई और ईडी आगे बढ़ेगी और उसी का नतीजा है कि जो आज ईडी बोल रही है 600 करोड़ उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया है, इसका मतलब वो डॉट जोड़ने उन्होंने शुरू कर दिए।
और 600 करोड़ की संपत्ति का मतलब ये है कि अगर किसी को जॉब दिया, हो सकता है आज उसकी ज़मीन की कीमत दो करोड़ हो, पाँच करोड़ हो, दस करोड़ हो, और कई कारण हो। तो कहने का मतलब ये है कि अब ये चीज़ें एक एक करके सामने आ जाएँगी कि कितने लोगों को नौकरी दी, कितनी ज़मीन ली, कहाँ ली, कैसे ली। तो अब तो आसान है। और अगर ये आसान नहीं होता तो निश्चित रूप से जैसा अक्सर होना चाहिए कि लालू जी और उनका परिवार साफ़ साफ़ बोल दे कि देखिए हम तो साहब गरीब आदमी थे, लालू जी का इतिहास सबके सामने है, कोई नई बात नहीं है। विदेश से माइग्रेट होके हिंदुस्तान आए नहीं थे, वो तो हिंदुस्तान की धरती पे रहे। उनका पूरा इतिहास पूरी उनकी पार्टी जानती है, उनके दोस्त जानते हैं, पार्लियामेंट जानता है, सब जानते हैं। सिर्फ़ इतना कह देना है लालू जी को कि सर ये जितनी प्रॉपर्टीज़ की आप बात कर रहे हो ये मेरी नहीं है, आप इसको अटैच करिए, बेचिए, कुर्क करिए, मुझे कोई मतलब नहीं। हम सिर्फ़ यहाँ अपने दोस्त के मकान में किराए पे रह रहे हैं, हम उसको किराया दें या ना दें ये हम दोनों दोस्तों के बीच की बात है। हम चाहे पाँच सौ रुपये किराया दें या बिल्कुल ना दें या पाँच लाख दें। अगर आप पाँच लाख किराया देते हैं तो ऑब्वियसली सवाल ये बनता है कि पैसा कहाँ से आ रहा है। तो अगर आप फ्री में रह रहे हैं तो वो दोस्त आपके साथ कह सकता है कि लालू जी घर मेरे पास फ्री पड़ा है, खाली पड़ा है, आप इस्तेमाल कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसा होता है दोस्तों के बीच में। तो कहने का मतलब यह है कि अब जैसे जैसे डॉट्स बढ़ेंगी आगे और मुद्दे सामने आएँगे और चेहरे सामने आएँगे। और देखिए एक बात और है सर, जैसा कि हमने लीकर जो शराब घोटाला हुआ दिल्ली में, हमने कहा था कि उसमें मिडिल मैन थे, इसमें भी मिडिल मैन होंगे, क्योंकि नौकरी किसको चाहिए उसको लाना, उसके पास ज़मीन हो ये पहले उसकी तफ्तीश कर लेना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नौकरी चाहिए, लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिनके पास ना पैसा था ना ज़मीन था, उनमें से शायद किसी को नौकरी नहीं मिली होगी। तो अगर ऐसे हज़ार लोग उन मिडिलमैन्स के पास आए होंगे, उसमें से उन्होंने पहले स्क्रीनिंग की होगी, वो स्क्रीनिंग करके लोगों को फिर आगे तक लेके गए होंगे सिस्टम में कि देखिए यहाँ ऐसा होगा, और फिर वो पूरा सिस्टम होगा। खुद लालू जी ने तो इंटरव्यू लिया नहीं होगा, जिसने इंटरव्यू लिया उससे पूछा जाएगा भाई साहब आपने किसके कहने पे इंटरव्यू लिया, क्या देखा। तो वो जो इंटरव्यू पैनल है उसको बुलाना पड़ेगा ईडी और सीबीआई को कि आपने इसको कैसे सेलेक्ट किया, किसके कहने पे किया। रेलवे बोर्ड के अधिकारी होंगे, डिस्ट्रिक्ट जो डीआरएम ऑफ़िस के अधिकारी होंगे रेलवे के, जहां जहां उनकी अपॉइंटमेंट हुई उनके अधिकारी होंगे। अगर टेंडर कॉन्ट्रैक्ट हुआ होगा, किसी कॉन्ट्रैक्टर के यहाँ लगाया होगा तो उससे बात होगी। तो कहने का मतलब यह है सर, अभी तो ये परतें खुलनी शुरू हुई हैं।
ये कार्रवाई लंबी चलेगी और मुझे लगता है कि जो 600 करोड़ का आंकड़ा अभी सामने है, ये कई गुना बढ़ सकता है और ये भी हो सकता है कि पैसा विदेश भी गया हो, क्योंकि जब कैश आपने इकट्ठा किया होगा तो उसको तो हिंदुस्तान में नहीं रखा होगा, क्योंकि सबको पता है कि बैंकों पे सरकार की निगाह है और अगर कहीं बड़ा ट्रांजैक्शन होता है तो बैंक मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो कंसर्न अथॉरिटीज को बताए। ये आरबीआई गाइडलाइंस है। आरबीआई की गाइडलाइन बहुत क्लियर है कि अगर 10 लाख से ऊपर की कहीं पे भी ट्रांजैक्शन होती है तो उसको आप रिपोर्ट करेंगे। तो इस रूप में आरबीआई के पास सारा डेटा होगा उन अकाउंट्स का, उसमें ना फंसे इसलिए ये जरूरी है कि पैसे को कहीं विदेश भेजा जाए, क्योंकि कैश भी तो चाहिए, सिर्फ जमीन से तो गुजारा होगा नहीं। तो ये मुझे लगता है कैश प्लस काइंड दोनों की बात है। काइंड पे अभी नजर आ गई है, कैश अभी एक करोड़ मिला है, ये एक करोड़ शायद इसलिए मिला होगा कि भाई दाल रोटी का खर्चा भी करना है, बाकी कहीं से किराया आता होगा, जो प्रॉपर्टीज है उसमें हो सकता है दुकानें हो, मकान हो, बिल्डिंगें हो जिनका किराया आता हो। तो अभी बहुत कुछ आना बाकी है सर। ये जो पहला एस्टीमेट है 600 करोड़ का, ये शुरुआती रुझान है जिसको कह सकते हैं।
और जो जानकारी मिल रही है कि पटना में, फुलवारी शरीफ में, दिल्ली एनसीआर में, रांची में, मुंबई में, बिहार के भी कुछ हिस्सों में और गाजियाबाद जो इनके समधी रहते हैं वहाँ, इनकी जो बेटी है रागिनी यादव, चंद्रा यादव, हेमा यादव, मीसा के यहाँ तो पहले ही हो चुका। ये इनके समधी के यहाँ क्या लालू के जो कारनामे हैं वो केवल लालू के थे और परिवार के लोगों को फंसा दिया है उन्होंने बुरी तरीके से, या ये माना जाएगा कि सभी तैयार थे भ्रष्ट बनने के लिए और जो प्रॉपर्टीज हैं वो चूंकि इन लोगों के नाम भी निकली निकल रही है, इसलिए यही माना जाएगा कि जितने इनके करीबी हैं लूट में सारे शामिल हैं।
सर देखिए, ऐसा है कि इस समय घर के मुखिया लालू जी और एज ए फैमिली हेड ये उनकी नैतिक जिम्मेवारी है कि बच्चे खुश रहें और खुशहाल स्थिति में रहें। जो दुख दर्द उन्होंने अपनी जिंदगी में देखे बचपन में, वो नहीं चाहते कि उनके परिवार के बाकी सदस्य उस क्राइसिस से निकले। तो निश्चित रूप से जब भी उन्होंने कोई इस तरह की कार्रवाई की होगी तो परिवार के लिए की होगी, क्योंकि उनको पता है कि भाई अगर गरीबी से बाहर निकलना है और स्किल हमारे पास नहीं है तो हमारे पास तो पावर है, पावर का ही हम यूज कर सकते हैं और तो हमारे पास कुछ ऑप्शन है नहीं।
और जब उन्होंने लिया होगा कोई भी इंतजाम या उस कोई भी लेन देन की बात हुई होगी तो दिमाग में जरूर होगा कि भाई मेरे को, मेरी बेटियां हैं, मेरे बेटे हैं, मेरे को इन सबको सेट करना है, तो अगर हर एक के पास में एक्स अमाउंट हो जाए तो कम से कम इन लोगों की डे टू डे लाइफ जो है वो डिफिकल्ट नहीं होगी। तो अगर मान लीजिए आपके दस बच्चे हैं और आप दस करोड़ की भी बात करते हैं तो सौ करोड़ तो यही बन जाता है सर। तो कहने का मतलब है कि और जब आप सौ करोड़ की बात करते हैं तो जो ले रहा है वो उस खेल में एक्सपर्ट हो जाता है। फिर उसके दिमाग से या उसके काम करने की शैली में और उसके आसपास का जो तंत्र है, फिर वो सौ करोड़ पे आके ये नहीं बोलेगा कि साहब रेड फ्लैग जैसे लाल बत्ती हो जाती है रेलवे में कि अब इसके आगे आप नहीं जा सकते। ऐसा तो हुआ नहीं होगा कि मेरी मान लीजिए रिक्वायरमेंट सौ करोड़ की और सौ करोड़ पूरे हो गए, अब मैंने सब गोरख धंधे बंद कर दिया, मैं वापस राजा हरिश्चंद्र हो गया। ऐसा तो होता नहीं, क्योंकि आप उस समय तक इतने रच-मच जाते हैं उस पूरे सिस्टम के अंदर कि आपके नीचे का स्टाफ, आपका पर्सनल स्टाफ, आपकी लाइफस्टाइल, आपकी लग्जरी, आपके पीएस, आपके बाकी security staff, personal security, personal staff, पचासों लोग आपको फिर पालने पड़ते हैं। उनका खर्चा कहां से आएगा? क्योंकि रेलवे तो आपको तनख्वाह देगी एज ए रेल मंत्री, मतलब भारत सरकार, और जो आपको सरकारी बंगला होगा और जो आपको मिनिमम सुविधाएं सरकार की तरफ से मिलती है वो होंगी। ये तब जब आप सत्ता में हैं। अगर आप सत्ता में नहीं है, आप मात्र एमपी या एमएलए हैं, तो आपको वही पर्क्स मिलेंगे जो बाकियों को मिलते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि उससे आपका गुजारा चलेगा नहीं, तो अब आपको एक रेगुलर रेवेन्यू स्ट्रीम चाहिए। और रेवेन्यू स्ट्रीम करप्शन में कोई नाप के तो लेगा नहीं कि मेरे को बीस लाख चाहिए तो इक्कीस मत लेना। तो अगर बीस चाहिए तो नीचे के लोगों का भी तो हिस्सा होता है, तो वो भी पूरी कोशिश करेंगे कि बीस का चालीस हो जाए, चालीस का सौ हो जाए, क्योंकि उनका भी तो कहीं ना कहीं परसेंटेज बंधा होगा। तो अपनी इनकम बढ़ाने के लिए वो खोजबीन जारी रखेंगे, वो अपनी मार्केटिंग, अपनी प्लानिंग वो लोग जारी रखेंगे। लालू जी के पास लाए होंगे कि सर इसको भी चाहिए, उसको भी चाहिए, उसको भी चाहिए, तो सर घर आई लक्ष्मी को कौन मना करता है हिंदुस्तान में। तो लालू जी ने कहा ठीक है यार, उसको फोन करो, इसको वहां लगवाओ, उसको फोन करो, उसको लगवाओ, आप समाज सेवा करते रहिए और बदले में जनता आपकी सेवा कर ही रही है जिसका फायदा हो रहा है। तो ये एक मुझे लगता है मॉडस ऑपरेंडी बहुत सिंपल है। और एक बार जब आप इस लाइन में आ जाते हैं और सत्ता में पांच साल रहते हैं, तो सर जब सबको पता है कि आप एक पावरफुल मंत्रालय में हैं जहां अरबों रुपए के टेंडर निकलते हैं, रेलवे सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर यूनिट है दुनिया में, तो अगर आप ये देखें कि इस पब्लिक सेक्टर यूनिट में जहां लाखों लोग काम करते हैं, वहां पांच सात पचास आदमी लगवाना कौन सी बड़ी बात है।
तो मुझे लगता है कि फिर ये एक चेन रिएक्शन शुरू हो गया होगा, उसका फ़ायदा सबको मिला, उसके सूत्रधार क्योंकि पावर पे जो आदमी होता है, मतलब कि चढ़ावा तो सबसे पहले वही चढ़ता है ना सर। भाई मंदिर में सबसे पहले तो आप चढ़ावा तो देवी देवताओं को चढ़ाते हो, उसके बाद पुजारी जी और बाकी स्टाफ का नंबर तो बाद में आता है। यही हाल मंत्रालय में हुआ होगा कि सबसे पहले चढ़ावा मंत्री जी को चढ़ेगा और बचा खुचा जो है वो फिर नीचे उनके जो लोगों में बढ़ता होगा, क्योंकि आफ्टर ऑल कोई क्यों मेहनत कर रहा है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जब इसकी इन्वेस्टिगेशन आगे चलेगी तो जैसा हमने लीकर कांड में देखा, शराब घोटाले में देखा कि सिर्फ मंत्री ही नहीं पूरा एक इकोसिस्टम कब्जे में आया, ऐसा ही यहां पे भी होगा। ये सिर्फ वक्त की बात है, देखते हैं आगे क्या होता है।
1996 से इन पर चारों चारा घोटाले का मामला चल रहा था, उसमें अब तक पांच मामलों में इनको सजा हो चुकी है। चाईबासा कोषागार से अवैध तरीके से सैंतीस करोड़ रुपए निकाले गए थे, उसमें लालू यादव को पांच साल की सजा, पच्चीस लाख रुपए का जुर्माना हुआ। कुल मिलाकर के चवालीस आरोपी थे लालू समेत। देवघर सरकारी कोषागार घोटाला, इसमें चौरासी लाख रुपए की अवैध निकासी हुई थी। अड़तीस लोगों को मतलब इसमें आरोपी बनाया गया था। लालू यादव की सजा वहां साढ़े तीन साल की हुई, पांच लाख जुर्माना हुआ। तीसरा जो चारा घोटाले का मामला था उसमें इनको पांच साल की सजा हुई। ये भी चाईबासा कोषागार का है। इसमें तैंतीस करोड़ सड़सठ लाख रुपए की गलत निकासी दर्ज की गई थी। छप्पन आरोपी बनाए गए और लालू को पांच साल की सजा, दस लाख जुर्माना लगाया गया। चौथा मामला जिसमें इनको सात साल की सजा हुई, ये दुमका कोषागार का था। तीन करोड़ से ज्यादा की अवैध निकासी हुई थी, सात सात साल की सजा बाकी को भी हुई, साठ लाख का जुर्माना लगा। जो पांचवा मामला था चारा घोटाले का, वो डोरंडा कोषागार मामले का था, उसमें इनको पांच साल की सजा हो चुकी है। कोषागार से अवैध तरीके से एक सौ उनतालीस करोड़ निकाले गए थे, एक सौ सत्तर को आरोपी बनाया गया था, पचपन की मौत हो चुकी है। और इसी साल फरवरी में लालू यादव को इस मामले में दोषी मानते हुए पांच साल की सजा और साठ लाख का जुर्माना लगाया गया। मैं जानना चाहता हूं, छियानवे से ये केस चल रहे थे, सजा भी मिलनी शुरू हो चुकी थी, ये साहस कैसे आ जाता है कि आपको पता है कि पुराने मामले में, पुराने भ्रष्टाचार में आप जेल भुगतने वाले हैं, गंभीर किस्म के मामले हैं और आप फिर नया घोटाला शुरू कर देते हैं, जैसे ही आप देश के रेल मंत्री बनते हैं।
सर, इसमें दो एग्जाम्पल बड़े इंपॉर्टेंट हैं। एक तो होता है विद एक्सपीरियंस एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि आपने आज देखा होगा जैसे जैसे आप अमाउंट, जैसे जैसे आप घोटालों की सीक्वेंस बता रहे हैं, उनकी अमाउंट बढ़ती जा रही है। तो पहले आपने छोटा किया, आपने देखा क्या हो सकता है, कुछ नहीं हुआ। फिर आपने एक और मौका देखा और बड़ा किया, फिर और बड़ा किया, फिर और बड़ा किया। तो अल्टीमेटली जिसे कहते हैं ना कि एक बार मुंह में खून लग गया तो फिर आप रुकते नहीं, पहली बात। रही बात दूसरी कि साहब जब सब कुछ हो रहा था तो सरकार क्या कर रही थी? आज ये जिस एजेंसी को कह रहे हैं कि ये एजेंसियां हमारे पीछे लग गई हैं, तो सर वो एजेंसियां इनके टाइम पे क्यों नहीं लगी? क्योंकि इन्होंने एजेंसीज को काम करने नहीं दिया। नहीं तो ये एजेंसियां तो उस समय भी थी। अगर ये कहा जाए, क्योंकि करप्शन एक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, या सीबीआई के अंदर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से प्रोसिक्यूशन की परमिशन चाहिए, इन्वेस्टिगेशन की परमिशन चाहिए। अगर आप परमिशन ही नहीं देंगे, पहली बात तो आप रिक्वेस्ट नहीं करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि सरकार कहेगी यार ये रिक्वेस्ट मत भेजना हमें। और अगर आपने रिक्वेस्ट भेजी तो उस पर परमिशन नहीं मिलेगी, फाइल पड़ी है जी अंडर कंसिडरेशन, कब तक इसका कोई कानून नहीं है इस देश में। तो समस्या ये है कि इन्हीं एजेंसीज को आपने काम करने नहीं दिया था, जिसको आज आप कह रहे हैं कि ये एजेंसीज एक्टिव हो गई हैं, कि सरकार इन एजेंसीज का उपयोग क्यों कर रही है। भाई अगर इसका उपयोग नहीं करेगा तो कौन करेगा? सीबीआई किसके कहने पे काम करेगा? सीबीआई को तो आदेश दो ही लोग दे सकते हैं, या कोर्ट या सरकार। आप और हम एज ए पुलिस में जैसे एफआईआर करते हैं, सीबीआई में जाके हम थोड़ी उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से ईडी है, ईडी तभी कार्रवाई करेगी जब उनको सैंक्शन मिलेगा कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से। तो अगर आप सैंक्शन ही नहीं देंगे तो ना ईडी काम करेगा ना सीबीआई काम करेगी, इसीलिए आज तक वो काम नहीं कर रही थी। और कर रही थी तो as per the wish list of the ruling party of that time. आज अगर काम हो रहा है तो obviously with the consent of ruling party, क्योंकि ये तो कानून यही कहता है कि आपको परमिशन लेके काम करना होगा। तो कहने का मतलब ये है सर कि अब समस्या ये है कि एक तो इनका हौसला बढ़ जाता है कि हमें कोई रोकने वाला नहीं है। इनको ये लगा कि भाई चोर चोर मोसरे भाई कि चाहे कोई भी सत्ता में रहे, अल्टीमेटली सारे पॉलिटिशियन हैं तो सब, जिसको कहा जाता है ना कि एक हमाम में सब है, अब जब सारे ही, चाहे लेफ्ट राइट सेंटर जो भी है, सब उसी हमाम में है, तो कौन इन्वेस्टिगेशन कराएगा? तो ये एक धारणा बन गई थी पॉलिटिकल क्लास में कि यार आप कुछ भी कर लो, चाहे मैं ऑपोजिशन में हूं या रूलिंग में हूं, पार्लियामेंट में और इलेक्शन के समय में हम जरूर लड़ेंगे आपसे, लेकिन जब बंदरबाट का टाइम आएगा तब हम, जैसे कहते हैं चोर चोर बोसरे भाई, तो हम ना आप पे उंगली उठाएंगे ना आप हमारे पे उठाना। आप बाकी हमारे को गाली गलौज करना, हमें सांप्रदायिक बोलना, हमें जो चाहो बोलना, इनकॉम्पिटेंट बोलना, सब बोलना, लेकिन लक्ष्मण रेखा में रहना, उसको क्रॉस मत करना, नहीं तो जब हमारा टाइम आएगा हम तुम्हारे लिए प्रॉब्लम करेंगे। और यही धमकी आजकल आप देख रहे होंगे जो लोग बोल रहे हैं कि अगर सरकार अभी कर रही है तो जब हम सत्ता में आएंगे तब हम बीजेपी को नचाएंगे। तो ये धमकाने वाला चल रहा है कि देखिए आप लोग मर्यादा में रहिए, ज्यादा एजेंसीज को यूज मत करिए, जो हमने गड़बड़ करी है वो हमारे पास रहने दीजिए, आपका टाइम है आप कर लीजिए, हम कोई शोर नहीं मचा रहे। अनफॉर्चुनेटली इस समय शायद भारत के प्रधानमंत्री ने एक ये लिगेसी छोड़ने की कोशिश करी है कि मुझे पॉलिटिकल सिस्टम को क्लीन करना है, करप्शन मुक्त भारत बनाना है। क्योंकि देखिए हर इंसान चाहता है कि कुछ ऐसी लिगेसी छोड़ के जाए अपने जीवन में, अगर उसको काम करने का मौका मिलता है कि आने वाली पीढ़ियां याद करें। हो सकता है कि आने वाले समय में मोदी जी को शायद इसलिए भी याद किया जाएगा कि सबसे ज्यादा ईडी ने अगर किसी समय पे अटैचमेंट करी पॉलिटिकल लोगों की प्रॉपर्टीज की तो वो मोदी साहब का टाइम था। हो सकता है ये भी एक हिस्ट्री बने। तो कहने का मतलब ये है सर कि ये हौसला होता है और जब हौसला बढ़ता है तो इस तरह के काम होते हैं।
अब मैं मेन चीज पर आता हूं। क्या इन लोगों को ये बिल्कुल समझ नहीं है कि एक बार अगर प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई शुरू हो गई तो इनका बचना बहुत मुश्किल है? और आपने जो नया वीडियो अपने चैनल पर बनाया है कि मोदी सरकार ने प्रवर्तन निदेशालय को और अधिक शक्तिशाली बना दिया है, एक तो थोड़ा सा इसके बारे में दर्शकों को बताइए। और यहीं पर मैं दर्शकों को ये निवेदन भी करूंगा कि Vijay Sardana साहब का जो चैनल शुरू हुआ है, Vijay Sardana साइट्स इनसाइट्स करके, उस पर जाकर के उसको आप लोग सब्सक्राइब भी करिए, लाइक करिए, उनके वीडियो फॉरवर्ड करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो पहुंचे। बहुत ही यूज़फुल आजकल वीडियो बना रहे हैं अपने चैनल पर। Vijay Sardana इनसाइट्स करके है, तो वहाँ जा कर के आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो विजय जी, जो प्रवर्तन निदेशालय को शक्तियां दी हैं इस सरकार ने, मोदी सरकार ने, वो उसको कितना शक्तिशाली बनाते हैं और ख़ास तौर से जो पॉलिटिशियन हैं जिनको वीआईपी कहा जाता है, उनके लिए अब भ्रष्टाचार करना फांसी पर फंदे की फंदे पर चढ़ने के समान कैसे बना दिया गया है, थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी दीजिए।
ओंकार जी, एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन भारत सरकार ने, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने रिलीज किया है अंडर पीएमएलए एक्ट, जो prevention of money laundering act है। देखिए, पूरी दुनिया में, ये भारत का नहीं है, हम अपने दर्शकों को इस बात की जानकारी दे दें और डिटेल में मैंने अपने वीडियो में इसको पूरे तफसील से एनालाइज किया है। अंतर्राष्ट्रीय एक संस्था है जिसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ये पेरिस में स्थित है। जी सेवन जो दुनिया के सबसे विकसित देश हैं, उन्होंने एक ये प्रयास शुरू किया करीब 1989 में कि आप दुनिया में जितना डोनेशन दिया जाता है या डेवलपमेंट का काम नहीं हो पाता है, अंडर डेवलप्ड कंट्री है, अरबों रुपए वर्ल्ड बैंक से जाता है, बाकी जगह से जाता है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट आता है, सब कुछ होने के बाद भी देश तरक्की क्यों नहीं करते? ये हमेशा समाज के ऊपर, चाहे वो हिंदुस्तान हो या हिंदुस्तान के बाहर हो, कहीं पे भी आपदा आती है तो एज ए इंसान हम सबको चिंता होती है कि यार ये हो क्या रहा है उस देश में। तो जितना डेवलपमेंट फंड पूरी दुनिया से बहुत सारे देशों में जाता है, तो एक ये सोच थी कि ये पैसा जाता कहाँ है, लोग अपने राज्य में इतना पैसा आने के बाद भी डेवलपमेंट क्यों नहीं हो पाता। तब ये बात समझ में आई कि this is all because of corruption. तो इसका मतलब कि जो लोग सत्ता पे हैं या जो पावरफुल पोजीशन पे है, सिर्फ राजनेता नहीं, F F A T F के अंदर, एफ ए टी एफ के अंदर ये बात बहुत क्लियर है कि जो आदमी सत्ता पे है वो अपनी पावर का मिसयूज कर सकता है। ऐसे लोगों पे कंट्रोल रखना जरूरी है। तो एफएटीएफ ने उनके जो मैंडेट है 12 और 22, उनके करीब 40 मैंडेट हैं, 12 और 22 ऐसे हैं जिसमें उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग के लिए जो पावरफुल लोग हैं, जिसको हम कहते हैं पीपल एक्स मतलब पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पीपल या पीपल ऑन रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस, जिसको हम आम अपनी भाषा में वीआईपीज बोलते हैं।
जी।
इनमें कौन है? मंत्री हैं, अधिकारी हैं, जजेस हैं, मिलिट्री ऑफिसर्स हैं, इंक्लूडिंग जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स हैं उनके जो पदाधिकारी हैं, ये इन सबके परिवार।
और इनके एसोसिएट, चाहे वो बिजनेस एसोसिएट हो, चाहे इनका पर्सनल स्टाफ हो या और भी जो इनके आसपास के लोग हो सकता है इनके रिश्तेदार भी। एफएटीएफ का ये मानना है कि ये लोग मिलके सिस्टम में लूटमार कर सकते हैं। जब ये लूटमार करेंगे तो ये इनका क्या होगा? पैसा जो इकट्ठा करेंगे या प्रॉपर्टीज जो ये इकट्ठी करेंगे, कंज्यूम तो होगी नहीं। या तो वो बैंकों में रखेंगे, या अपने देश में रखेंगे या विदेश में रखेंगे, या उससे कोई एसेट्स खरीदेंगे। यही उपयोग होगा जब आपके पास मेरी रिक्वायरमेंट महीने की मान लीजिए पांच लाख रुपए और मेरे को पचास करोड़ आ जाता तो मैं उसको क्या करूंगा? पहाड़ बना के तो रखूंगा नहीं, तो कुछ ना कुछ उपयोग करूंगा, देश में रखूंगा या विदेश में रखूंगा, या तो उसको बैंक में रखूंगा या प्रॉपर्टी खरीदूंगा या ज्वेलरी खरीदूंगा। एफएटीएफ ने यह कहा है कि हर देश को prevention of money laundering act बनाना पड़ेगा। भारत का जो पीएमएलए एक्ट है ये भी उनके कहने पे और उनकी गाइडलाइन के हिसाब से बना है। पहला मुद्दा। दूसरा, बहुत सारे देश ये कहेंगे खाना पूरी करने के लिए कि हाँ जी हमने पीएमएलए एक्ट बना दिया, लेकिन उसमें सिर्फ ये लिख दिया कि अगर कोई शिकायत करेगा तो हम कार्रवाई करेंगे, खत्म। ये एक खानापूरी भी हो सकती है। इस तरह की खानापूरी रोकने के लिए एफएटीएफ ने एक बहुत इंटरेस्टिंग काम किया। उन्होंने कहा कि भारत में पीएमएलए एक्ट प्रॉपर है या नहीं है, इसकी जानकारी भारत सरकार से हम नहीं लेंगे, हम विदेशों से एक्सपर्ट टीम भेजेंगे, वो भारत में आके पीएमएलए एक्ट, उसके काम करने के तरीके, ईडी के काम करने के तरीके, वहां के जजमेंट्स, इन सब की स्टडी करके बताएगा कि हाँ यहाँ पे prevention of money laundering act ढंग से बनाया गया, ढंग से लागू किया गया और ढंग से काम कर रहा है। अगर पीएमएलए एक्ट हिंदुस्तान में ढंग से काम नहीं करेगा तो भारत को वो ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट भी कर सकते हैं। ब्लैक लिस्ट का मतलब है कि ये देश ब्लैक मनी रोकने के लिए कोई कार्रवाई नहीं कर रहा, और इस नाम को वो अपनी वेबसाइट पे डाल देंगे जहां पे ब्लैक लिस्ट देशों की श्रेणी आती है कि ये लोग ब्लैक मनी को प्रिवेंट नहीं कर रहे, क्योंकि पूरी दुनिया में यह कहा गया है कि ब्लैक मनी का उपयोग सिर्फ आप अपने पर्सनल यूज के लिए नहीं कर रहे हैं, ब्लैक मनी का या मनी लॉन्ड्रिंग का इस्तेमाल टेररिस्टों को फंडिंग करने में हो रहा है, ड्रग माफिया उसका काम कर रहे हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग में काम हो रहा है, और बहुत सारे क्राइम जो होते हैं जिनसे पैसा जनरेट किया जाता है वो आप इधर उधर घुमा रहे हैं समाज में क्राइम बढ़ाने के लिए।
तो कहने का मतलब यह है कि अब अगर कोई देश इफेक्टिव पीएमएलए कानून नहीं लाता है, इनडायरेक्टली इसका मतलब यह है कि वो क्राइम को बढ़ा रहा है या गैर कानूनी लोगों का समर्थन कर रहा है या उन पर कार्रवाई नहीं कर रहा है, उनको संरक्षण दे रहा है। इसका मतलब यह है। और यह कहा गया है कि अगर कंट्रीज को हमने ब्लैक लिस्ट कर दिया तो पूरी दुनिया को यह अपील की गई है, कोई भी उस कंट्री में इन्वेस्ट नहीं करेगा और जो कंपनियां वहां काम कर रही हैं वो वहां से निकलें। आपको वहां जाने की जरूरत नहीं, अगर आप काम कर रहे हैं तो वहां से एग्जिट करें, क्योंकि आप ऐसे कंट्री में काम नहीं करेंगे या उस कंट्री में आप इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे जो समाज के खिलाफ आतंकवादियों को, ड्रग माफिया को और क्रिमिनल्स को प्रोटेक्शन देता है। तो आप समझिए कि कितना बड़ा खतरा हो जाता है किसी भी सरकार के लिए।
जी जी।
अभी तक क्या था कि भारत सरकार का जो पीएमएल एक्ट था उसमें काफी सारी चीजें थी, लेकिन कुछ कमियां थी ड्राफ्टिंग में, जो उस समय जब कानून आया तो सर आपको पता है कि पॉलिटिशियन अपना रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं, उन्होंने इन सब चीजों को नहीं लिखा होगा कि भाई इनकी क्या जरूरत है यार, अभी तो चलो खाना पूरी करनी है कर दो। सो 2002 में जब पीएमएलए एक्ट आया उसमें, क्योंकि चर्चा तो पार्लियामेंट में होती है ना, तो उन्होंने ये कहा होगा कि भाई ये सारी चीजें मानने की जरूरत नहीं है, या जो उस समय की गाइडलाइन होगी उस हिसाब से आपने बना दिया। वक्त के साथ एफएटीएफ ने अपनी गाइडलाइंस को इंप्रूव किया और सब देशों को कहा जैसे जैसे हम गाइडलाइन इंप्रूव कर रहे हैं वैसे वैसे आप लोग अपने कानून भी इंप्रूव करोगे, क्योंकि उन्होंने भी देखा कि पुरानी गाइडलाइन काम नहीं कर रही है, लोगों ने रास्ता निकाल लिया, फिर उसको उन्होंने ब्लॉक ब्लॉक करने की कोशिश करी वगैरह वगैरह। तो इस तरह से उन्होंने नई गाइडलाइंस बनाई। तो नई गाइडलाइंस के हिसाब से आपको पॉलिटिकली एक्सपोज्ड पर्सन को बहुत क्लियरली बैंकों को कहना है। बैंकों को कहने का मतलब यह है कि अब कानूनी दृष्टि से हर बैंक की जिम्मेवारी है कि वो पॉलिटिशियंस, उनके परिवार के लोग, अधिकारी, उनके परिवार के लोग, जजेस, उनके परिवार के लोग, पब्लिक सेक्टर के सीनियर मैनेजर्स, उनके परिवार के लोग, एनजीओज, उनके अधिकारी, उनके परिवार के लोग, मतलब जो लोग भी की पोजीशंस पे हैं समाज में, उनकी बैंकों की ट्रांजैक्शंस पे निगरानी रखी जाएगी। और सरकार और आरबीआई, क्योंकि बैंक डायरेक्टली आरबीआई के अंडर आते हैं और पीएमएलए का कानून जो है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर है, तो इसमें उन्होंने ये कह दिया कि अगर एक लिमिट से ज्यादा आपकी ट्रांजैक्शंस हैं तो आपको नोटिफाई करना होगा कंसर्न अथॉरिटीज को, आरबीआई को भी और पीएमएलए ईडी को भी, कि साहब इनके अकाउंट से इतने सारे ट्रांजैक्शंस हुए हैं। अब ये एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के ऊपर है कि उसकी तहकीकात करे कि ये पैसा आया कहां से। मान लीजिए मैं मिलिट्री ऑफिसर हूं, अचानक आपके अकाउंट में दस लाख रुपए आए, आ सकते हैं, कोई बुराई नहीं है, मेरा बेटा भेज सकता है, मैं कोई प्रॉपर्टी बेच के ले सकता हूं, कोई ज्वेलरी बेच सकता हूं, आपको कोई मनाही नहीं है, लेकिन आपसे ये पूछा जाएगा कि ये पैसा कहां से आया। अगर आपने सही जवाब नहीं दिया तो पीएमएलए एक्ट के तहत आप पे कार्रवाई हो सकती है। और उसमें सीधा सा यह लिखा हुआ है कि अगर अनअकाउंट फॉर मनी से आपने जो भी एसेट्स खरीदे हैं वो अटैच किए जा सकते हैं, सरकार उन पे कब्जा कर सकती है। तो अब कहने का मतलब यह है कि अभी तक जो हो रहा था वो हो रहा था। अब भारत का इंस्पेक्शन नवंबर 2023 में है, कोविड के चक्कर में वो पोस्टपोन्ड हो गया, नहीं तो ये कानून पहले आ जाता सर।
जी जी।
तो अब ये नवंबर 2023 में है और इस समय भारत जी ट्वेंटी का लीडर भी है। देखिए कितना इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हो जाता है जब आप रिस्पॉन्सिबल पोजीशन पे आते हैं। हो सकता है कि अगर भारत सरकार ये नहीं करती तो कोई और पत्रकार, विदेशी पत्रकार ये कह देता कि देखिए आप जी ट्वेंटी के लीडर हैं, लेकिन आप खुद ही एफएटीएफ की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो ये बड़ी एम्बेरेसिंग सिचुएशन हो जाती भारत के लिए। तो अब दुनिया बदल गई है सर कि अब आप ये नहीं कह सकते पार्लियामेंट कानून बनाएगी, आप पार्लियामेंट में मत बनवाइए, एफएटीएफ आपको ब्लैकलिस्ट कर सकता है। फिर आप पूरी दुनिया को जवाब दीजिए कि ऐसा क्यों हुआ, आपने ऐसा क्यों किया, आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट रुक जाएगा, बाकी समस्याएं हो जाएंगी। तो इसीलिए स्थिति अब ये है सर कि अब जो भी कार्रवाई होगी वो बहुत पारदर्शी से इनको करनी पड़ेगी। और इसी के साथ साथ और बहुत सारे इन्होंने प्रावधान किए हैं, जैसे क्रिप्टो करेंसी की ट्रांजैक्शंस को रिपोर्ट करना होगा। जो कंपनियों में पहले ओनरशिप है, मान लीजिए पहले 25% की ओनरशिप होती थी कंपनियों में, कि अगर आपकी कंपनी है, आपका उसमें शेयर 50% है, मेरा मान लीजिए 26% है, तो मैं उसको ओनरशिप की कैटेगरी में मेरा नाम भी आता था कि मैं भी ओनरशिप राइट्स रखता हूं। अब उसको घटा के 10% कर दिया। इसका मतलब अब आप वो शेल्टर भी नहीं ले सकते कि मैं थोड़े थोड़े पैसे कई सारी कंपनी में लगा दूं और सब जगह से मेरे को डिविडेंड भी आता रहे और बिहाइंड द सीन मेरा काम भी चलता रहे।
तो इस तरह से बहुत सारे बदलाव आ रहे हैं फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस और फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स को लेकर। तो मुझे लगता है कि इससे आने वाले समय में एक सुधार होगा, ट्रांसपेरेंसी आएगी। जी सर।
यानी अब बचना लगभग नामुमकिन है अगर एजेंसियां ठीक तरीके से काम करें और जो आपके देश का सिरमौर है, जो सरकार का मुखिया है, वो नेक नियति रखता है और भ्रष्टाचार के खिलाफ एक सघन अभियान चलाने का संकल्प ले चुका है। विजय जी, इतना समय निकालने के लिए और कई मुद्दों पर चर्चा करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you so much. नमस्कार।
नमस्कार सर, धन्यवाद।
Thank you sir.